हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं small cap stocks में जो बहुत ही बढ़िया गिरावट आपको देखने के लिए मिल रहा है, ब्लड बाथ देखने के लिए मिल रहा है, 10, 15, 20 परसेंट का आपको करेक्शन देखने के लिए मिल रहा है, वो क्यों हो रहा है और उसी सिलसिले में हम यहाँ पे स्मॉल कैप इंडेक्स का एनालिसिस करने वाले हैं कि जब जब एक वे में, यानी कि पिछला साल का जो स्मॉल कैप इंडेक्स का जो रिटर्न है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे 8,800 के आसपास से ये लगभग 15,500 के आसपास वन साइडेड मूव आया है। तो जब भी ऐसा मूव आता है, लगभग यहाँ पे 60-70% रिटर्न बनता है, तो उसके बाद एक करेक्शन पेंडिंग होता है। तो वही एक करेक्शन पेंडिंग है यहाँ पे, वही करेक्शन देखने के लिए मिल रहा है। तो उसके कारण बहुत हो जाते हैं, बहुत से कारण मिल जाते हैं। जब मार्केट में मार्केट को गिरना होता है तो कोई भी न्यूज पे या कोई भी आपको वहाँ पे कारण मिल जाता है। जैसे कि अभी आपको जो सेबी की चेयरपर्सन है माधुरी बुच, उन्होंने बताया है कि जो रिटेल इन्वेस्टर्स है उनको स्मॉल कैप पे और एसएमई जो stocks है उस पे वहाँ पे अलर्ट रहना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे अनाप शनाप रिटर्न्स बने हैं। तो जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पे इंडेक्स में आपको यहाँ पे 60, 70, 75% का अगर रिटर्न्स बना है तो पर्टिकुलरली अगर stocks की बात करें तो 100%, 200%, 300% का भी पिछले साल में स्मॉल कैप और एसएमई कैटेगरी में तो वहाँ पे 4 गुना, 5 गुना, 6 गुना, 7 गुना, 10 गुना भी हुआ है stocks. तो जब भी ऐसा होता है तो एक करेक्शन पेंडिंग होता है, वही यहाँ पे करेक्शंस यहाँ पे आपको दिख रहा है स्मॉल कैप इंडेक्स में भी, और यहाँ पे small cap stocks में भी आपको वही करेक्शन देखने के लिए मिल रहा है। तो हम पहले रिटर्न देख लेते हैं कि कितना रिटर्न्स बना है, उसके बाद हम रिट्रेसमेंट देखेंगे कितना रिट्रेस हुआ है। तो यहाँ से अगर हम नीचे से अगर यहाँ पे रिटर्न्स की बात कर लेते हैं तो लगभग 78% के आसपास का, यानी मान के चलिए कि 80% का वन साइडेड मूव आया था। और ये जो मूव आया है वो लगभग 335 दिन में, यानी एक साल से भी कम के पीरियड में ये आपको मूव आया है। तो ये एक बहुत बड़ा मूव है इंडेक्स में। अगर हम देखते हैं, ये निफ्टी 250 का इंडेक्स है, स्मॉल कैप इंडेक्स है। तो यहाँ से आपको रिटर्न्स, यहाँ पे आपको करेक्शन भी मिल रहा है जो 7-8% का है। ये कहाँ तक जा सकता है तो ये बताना बहुत ही मुश्किल होता है। मे बी कि आपको करेक्शंस 15% के आसपास दिखे, मे बी करेक्शंस आपको यहाँ पे 20% के आसपास का भी दिख सकता है, उसके अलावा 25% तक का भी आपको करेक्शन दिख सकता है। ये मैं कैसे बोल रहा हूँ वो हम प्रीवियसली चल के देख लेते हैं। तो यहाँ पे एक टॉप बना है, अगर यहाँ से हम करेक्शन देखते हैं तो ये करेक्शंस लगभग 28% के आसपास का करेक्शन है। तो इसी कारण स्मॉल कैप इंडेक्स में 20% 25% करेक्शन बहुत ही आम बात होता है। तो यहाँ से भी 20 से 25% का करेक्शन इंडेक्स में हो सकता है। तो stocks भी उससे ज्यादा गिर सकते हैं, 25, 30, 40%, 50%, जिसके फंडामेंटल सही नहीं है वो 50% से ज्यादा तक भी गिर सकते हैं। और पीछे ऐसा हुआ भी है, गिरा भी है। अगर एक और हम प्रीवियस का देख लेते हैं तो गिरावट जो हुआ था वो लगभग यहाँ पे हमको गिरावट हुआ है, वो लगभग 40% के आसपास, 40-45% के आसपास का यहाँ पे गिरावट हो चुका है। तो जब भी गिरावट होता है स्मॉल कैप इंडेक्स में 20%, 25%, 30% तक का गिरावट होता है, तो यहाँ पे आपको पैनिक नहीं करना है।
तो यहाँ पे आपको पैनिक नहीं करना है, यहाँ से करेक्ट हो सकता है और रिट्रेसमेंट जब भी होता है तो वो नेक्स्ट रनअप के लिए तैयार होता है और रिट्रेसमेंट जो होता है किसी भी मार्केट के लिए एक हेल्दी साइन होता है, क्योंकि अगर यहाँ से वन साइडेड अगर मार्केट मूव करेगा तो करेक्शन भी वैसा ही होगा, नीचे में एकदम डंप करेगा। तो इस कारण अगर थोड़ा बहुत करेक्शन होता है small cap stocks में, स्मॉल कैप इंडेक्स में, तो आपको पैनिक नहीं करना है। हाँ, अगर आप प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं अपने small cap stocks में, आपको दो परसेंट ढाई परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, पचास परसेंट साठ परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, तो आप प्रॉफिट आप बुक कर सकते हैं, थोड़ा बहुत कैश में आप रह सकते हैं, क्योंकि यहाँ से अगर गिरावट आएगा तो आपको अपॉर्चुनिटी और भी अच्छा मिल सकता है स्मॉल कैप कैटेगरी में या अदर कैटेगरी में आपको stock market में अच्छा अपॉर्चुनिटी दिख सकता है। वो तभी होगा जब आपके पास कैश पहले से होगा, यानी पैसे आपके पास होंगे इन्वेस्ट करने के लिए। तो यहाँ पे आपको पैनिक नहीं करना है। वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।